बिहार के मुख्य मंतरी के खास माने जाने वाले मंतरी अशोक चौधरी ने देश के मुसल्मानों को लेकर नई जानकारी दी है मंतरी अशोक चौधरी ने कहा है कि देश के 90 प्रतिशत मुसल्मान तो दलित लोग है वो ब्राह्मन वादी बिवस्था में फंसकर धर्म को बदल कर मुसल्मान बन गए है वो लंदन और अमिर्का से नहीं आये है भाजपा मुसल्मानों को लेकर हवा पानी नहीं बहाए बिहार के भवन नर्मान मंतरी अशोग चौधरी अपनी पार्टी के कारिकरम भीम संबाद के लिए बिहार शरीफ गए थे मेडिया से बात करते हुए अशोग चौधरी ने कहा कि बीजेपी वाले मुसल्मान मुसल्मान कर रहे है ये मुसल्मान लंदन से आये हैं क्या, अमेरिका से आये हैं क्या, ये सब मुसल्मान तो ब्राह्मन वादी बिवस था और छुआ छुट में दलीतों कों फसा दिया, तो सब लोग मुसल्मान बन गए, मुसल्मान में छुआ छुट नहीं था, कुछ लोग बहुत बन गए, ये स अब तो दलित लोग है 90% मुसल्मान तो इस देश में धर्म पडिवर्तन करने वाले लोग है कोई मुसल्मान बाहरी नहीं है दरसल मंत्री अशोक चौधरी मुसल्मानों को रमजान के दोरान बिहार सरकार द्वारा दी गई खास सुविधा पर हो रही सियासत पर बोल रहे थे नितीश कुमार ने ये तै कि बिहार सरकार के अधिन काम करने वाले सारे मुसल्मान करमचारियों और अधिकारियों को रमजान के दोरान सरकारी कारियालियों में एक घंटा पहले आने और एक घंटा पहले जाने की सुविधा देने का एलान किया गया है नितीश सरकार के इस पढ़ा जाता है और उसके पढ़ने का कुछ प्रोविजन है कुछ समय है इसलिए मुसल्मानों को यह सुविधा दी गई है इसमें नया कुछ नहीं है यह तो सालों साल से होता चला रहा है भारतिया जनता पार्टी ऐसे ही कुछ-कुछ बोलते रहती है हिंदू-मुसलिम करने के लिए कुछ भी करते रहती है कभी-कभी भारतिया जनता पार्टी तो कुछ ऐसा बोल जाती है जिससे कि मुसल्मानों को खटक जाता है जो लोग मैनुरिटी में है उन्हें संरक्षन दिया जाता है बीजेपी बेवजह रणननीती कर रही है जोरो दिख्षांस से करो फरी खुद को स्ट्रेस से गुगल प्ले स्टोर से दिख्षांस आप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसा नोर मज़ेदा दिख्षांस देता है टॉपिक वाईज वीडियो विद अनिमेटेड विजुल्स एंद कॉंसेप्ट बाइज